दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel line up knowledge पे। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनको अपना ड्रीम कार मिले, बट कहीं ना कहीं फाइनेंशियल लॉसेस या पैसों की तंगी की वजह से अपने सपनों को छोड़ के आगे बढ़ चुके हैं। तो थोड़ा थम जाइए, आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा कैसे आप अपने सपनों की कार ले सकते हैं। अगर आप भी कार लेना चाहते हैं लोन पे तो आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन लेके आई है HDFC bank. तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं HDFC bank के कार लोन के बारे में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे इंटरेस्ट रेट के बारे में, चार्जेस के बारे में, टेन्योर के बारे में, ईएमआई ऑप्शंस के बारे में, डॉक्यूमेंटेशंस क्या रहेगा, आप कैसे अप्लाई कर सकते हो इस लोन को, प्रोसेस क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया क्या रहेगी, सभी चीज़ों को एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले इंटरेस्ट रेट की तरफ दौड़ लगाते हैं ताकि जल्दी जल्दी समझ ले कि यहाँ पे इंटरेस्ट रेट क्या देखने को मिलेगा। दोस्तों, वैसे इंटरेस्ट रेट जो है डिपेंड करता है आपके सिबिल स्कोर के ऊपर, आपका क्या क्रेडिट स्कोर है, आप किस हिसाब से अपने पेमेंट कर चुके हैं पहले। अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है तो डेफिनेटली आपके ऊपर बैंक भरोसा करेगी और कम इंटरेस्ट रेट पे आपको लोन देगी। और अगर आपका क्रेडिट स्कोर ख़राब है तो वहाँ पे आपको हायर लोन इंटरेस्ट रेट की तरफ जाना पड़ेगा। ख़ास तौर पे जो बैंक ने अपने ब्रैकेट सेलेक्ट कर रखा है वो है सात से लेकर तेरह परसेंट। अब इसके अलावा बात करेंगे हम चार्जेस के बारे में, क्योंकि कोई भी लोन लेने के लिए हमें कुछ चार्जेस जो है पे करना होता है। उसमें से जो सबसे अहम चार्जेस होता है डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस, कुछ शुल्क लेती है जो कि है सात सौ रुपये। अगर आप लोन कैंसिल कर देते हैं तो दोस्तों ये सात सौ रुपये आपको नहीं मिलेगा, ये चीज़ आप। इसके बाद जो दूसरा होता है वो है प्रोसेसिंग फ़ीस। यहाँ पे जो प्रोसेसिंग फ़ीस आपको जो शुल्क देखने को मिलेगा वो टोटल जो आपको लोन अमाउंट है उसका एक से दो परसेंट देखने को मिलता है। पर कभी कभार बैंक आपको ये जो प्रोसेसिंग फ़ीस है आपसे नहीं लेती, क्योंकि ये बैंक के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका और बैंक का कैसा संबंध है। सिबिल चार्जेस आपसे लेते हैं, आपके सिबिल स्कोर को वेरीफाई किया जाता है तो उसके लिए पचास रुपये बैंक आपसे लेती है। दोस्तों, आप बात करते हैं फोरक्लोजर के बारे में। यहाँ पे आपको एज़ पर द ऑफ़र आपको ज़ीरो फोर क्लोजिंग चार्जेस पे करना होगा अगर आप ये चाहते हैं कि अपने लोन को समय सीमा से पहले आप क्लोज़ कराना चाहते हैं। अब बात करते हैं ओवर ड्यू इंटरेस्ट के बारे में। यहाँ पे आपको over due interest two percent per month के हिसाब से आपका लगेगा जब तक आप ईएमआई नहीं भरते। आप छः महीने से पहले फोर क्लोज नहीं करा सकते, तो ये चीज़ें आपको ज़रूरी जाननी है इस लोन को अप्लाई करने से पहले। अब बात करते हैं टेन्योर के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है किसी भी लोन के लिए। आपको यहाँ पे एक साल से लेके सात साल का ईएमआई टेन्योर देखने को मिलेगा, यानी कि अगर महीनों में समझे बारह महीने से लेके चौरासी महीने का आपको ऑप्शन मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों डॉक्यूमेंटेशंस के बारे में, जो सबसे इंपॉर्टेंट है कोई भी लोन लेने के लिए। बेसिकली तीन प्रकार के आपको डॉक्यूमेंटेशन जो है पे देने होते हैं। पहला होता है आपका एड्रेस प्रूफ, दूसरा होता है आइडेंटिटी प्रूफ, तीसरा होता है इनकम प्रूफ। इन तीनों में से आपको, चाहे आप इंडिविजुअल सैलरीड पर्सन हो या आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो, आपको ये डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने होंगे अपने ब्रांच में या ऑनलाइन आपको डिटेल देनी होगी। अब जानते हैं एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया के बारे में, यानी कि कौन-कौन से लोग इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और वो एलिजिबल हैं। देखिए, सबसे पहले अगर एज की बात करें तो एज ब्रैकेट यहाँ पे 21 से लेके 60 साल है सैलरीड पर्सन के लिए, और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, चाहे प्राइवेट फर्म के अंदर हो या कहीं पे भी, तो उस केस में आपको 21 से 65 साल की आपकी एज होनी चाहिए, तभी आप इस लोन को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कम से कम 3 लाख का आपका ईयरली इनकम होनी चाहिए, चाहे आप सैलरी स्लिप में दिखाएं, चाहे आप आईटीआर में दिखाएं, चाहे आप बैलेंस शीट में दिखाएं। अब दोस्तों आप बात करते हैं इस लोन को आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। इस लोन को अप्लाई करने के दो तरीके हैं, या तो आप नज़दीकी HDFC bank के ब्रांच में जाके अपने डॉक्यूमेंट्स को लेके वहाँ से अप्लाई कर सकते हो सीधा बैंक के अंदर। दूसरा है आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको कम से कम जो नॉन एग्जिस्टिंग HDFC bank के ग्राहक हैं उनको कम से कम 7 दिन का टाइम लग सकता है प्रॉपर तरीके से लोन को। दोस्तों अगर आप बात करें कि बैंक कितना फाइनेंस करेगी, जो इनके सिलेक्टेड कार्ड्स हैं वहाँ पे आपको अप टू 100% तक का मतलब फाइनेंस का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ अगर आप देखें नॉर्मली तो आपको 80 से 90% का फाइनेंस ऑप्शन देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ओवरऑल ये थी वीडियो HDFC bank के कार लोन के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। Thank you so much यहाँ तक बने रहने के लिए।